Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Madhav infra projects limited की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे गाइस लेफ्ट में आपको स्टैंडअलोन रिजल्ट शो करा, राइट में कंसोलिडेटेड नंबर लैक्स में है। पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। इनकम में 152.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 88.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 204.8 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 151 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 81.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 191.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year की एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हो रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस भी डाउन देखने को मिला। जिस पर एक्सपेंस हुआ है इन्वेंट्रीज में 11 करोड़ का चार्ज किया है। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 1.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 13.2 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है इस बार का 2.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 5 करोड़ का ऑपरेटिंग नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। ईपीएस 0.1 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में फॉल देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट कंसोलिडेटेड में क्वार्टर एंडेड में बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया। अगर हम फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम है 466.5 करोड़ का, 23 में 541.5 करोड़ का। इनकम में तो बहुत ज़्यादा फॉल है। एक्सपेंसेस हुआ 441.7 करोड़ का और 23 में 493.5 करोड़ का। एक्सपेंस में भी फॉल है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 24.7 करोड़ का और 23 में 48 करोड़ का, जो कि फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट है 21.6 करोड़ का, 23 में 33.9 करोड़ का, डाउन देखने को मिल रही है। ईपीएस कंपनी का पेश किया है 0.93 रुपीज़ का, 23 से बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिल रहा है। तो गाइज फाइनेंशियल ईयर एंडेड में भी कंपनी इनकम, इनकम प्रॉफिट में डाउन देखने को मिला है। और अगर हम स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम में 127.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 81 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 133 करोड़ का इनकम है। इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो डाउन इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिल रही है। एक्सपेंसेस हुआ है 125 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 77.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 99.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा, ईयर ऑन ईयर में भी बहुत ज़्यादा, जिसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 2.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 33.6 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 4.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 2.1 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 24 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है। ईपीएस 0.18 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज डाउन है, ईयर ऑन ईयर में भी डाउन, डाउन देखने को मिल रही है। तो गाइज ओवरऑल कंपनी का रिजल्ट बहुत ही वीक पेश किया, क्योंकि इनकम प्रॉफिट दोनों में डाउन है। बट गाइज कंपनी का स्टैंडअलोन का क्वार्टर ऑन क्वार्टर के प्रॉफिट में इंक्रीज हुआ, ईयर इनकम में भी इंक्रीज किया, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन था और कंसोलिडेटेड में गाइस तो इनकम प्रॉफिट दोनों में डाउन, बस क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम इंक्रीज था, लेकिन एक्सपेंस ज़्यादा होने के कारण प्रॉफिट में डाउन हुआ है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट पेश हुआ है बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया है। शेयर की बात करें थर्टीन पॉइंट सिक्स नाइन रुपीज़ पे क्लोज किया और फाइव परसेंट का जो सो ग्रोथ देखने को मिला, पॉजिटिव जो सो प्रॉफिट देखने को मिला है फाइव परसेंट का आज के दिन। वन वीक में ट्वेंटी सेवन परसेंट का प्रॉफिट है, वन मंथ में थर्टी फाइव परसेंट का और सिक्स मंथ में वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट है। तो गाइस अगर आप इसके शेयर में ऑलरेडी Investment कर चुके हैं और अगर प्रॉफिट में गाइस तो आप प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं, क्योंकि गाइस रिजल्ट बहुत ही वीक पेश के चांसेस है कि कंपनी के शेयर में अब यहाँ से जैसे फॉल देखने को मिल सकता है, इसलिए गाइस आप यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। और अगर आप गाइस इसमें एंट्री करना चाहते हैं गाइस तो वेट कीजिए, क्योंकि ऑलरेडी ओवर बॉट जोन में चल रहा है, इसलिए गाइस आप यहाँ से करेक्शन होने दीजिए, उसके बाद आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। तो अब हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.